नमस्कार दोस्तों, agro poultry में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आठ नए प्रोडक्ट्स की जानकारी देने जा रहा हूँ, जो कि नई टेक्नोलॉजी यूज़ करके बनाए गए हैं, ताकि जिसके प्रयोग से बर्ड्स की हेल्थ इम्प्रूव हो सके, बायो सिक्योरिटी poultry फार्म की और टाइट हो सके, जिससे कि हमारे प्रोडक्शन और इफ़िशियंट हो सके। बॉयलर और लेयर poultry farming में सबसे पहला प्रोडक्ट है स्पॉटिंग नैब। एक रैकिंग मशीन है जो कि एक रोबोट है। इसे French poultry robotic specialist Tybot technologies ने बनाया है। डिवाइस को स्पेशली बॉयलर प्रोडक्शन के लिए बनाया गया है। स्पॉटनिक नैब में नई टेक्नोलॉजीज जैसे रोबोटिक्स और एआई का यूज़ किया गया है। ये रोबोट पूरी तरह से ऑटोमेटिक है, जो फार्म में अपना रूट खुद ही तय करता है। इसे ऐसे प्रोग्राम किया गया है कि इसमें किसी भी आदमी की ज़रूरत नहीं होती है और ये लीटर को आसानी से पलट देता है और लीटर कैपिंग को भी सही कर देता है। इस मशीन का प्रयोग कर मुर्गियों में ब्रेस्ट ब्रिस्टेस, हॉक, बर्न और फुट पैटर मैट्रिसेस से बचा जा सकता है। ये मशीन बर्ड्स के मूवमेंट्स को भी बढ़ाती है, जिससे बर्ड्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और इस मशीन को ऐसे प्रोग्राम किया गया है कि ये बर्ड्स के मूवमेंट को पहचान लेती है और अगर कोई बर्ड्स आगे से आ जाए तो ये स्टॉप हो जाएगा, ताकि बर्ड्स का कोई नुकसान ना हो। और अब दूसरा जो नई टेक्नोलॉजी का प्रोडक्ट जो poultry के लिए है वो है सनडाउन पैलेट। ये poultry फार्म में यूज होने वाला बिछावन है। कंपनी का दावा है कि ये आम भूसी से चार गुना डेंसर है। इसमें बर्ड्स जब हम प्लेस करेंगे तो ये ज़्यादा स्मूथ और स्टेबल रहेगा और इसके मॉइस्चर ऑब्जर्व करने की क्षमता भी ज़्यादा रहती है, तो लीटर इससे सॉफ्ट रहेगा। इससे इसके लीटर को एल्कलाई से ट्रीट किया गया है, जिससे बिछावन में होने वाले वायरस और माइक्रो ऑर्गेनिज्म कम हो सके। तो ये फार्म में यूज होने वाला नए दौर का बिछावन है। और दोस्तों तीसरा प्रोडक्ट है Adfield A fifty bulk poultry incinerator. ये मशीन poultry के वेस्ट को डिस्पोज करने के लिए बनाई गई है और इसमें करीब चार लाख बर्ड्स से ज़्यादा डिस्पोज किया जा सकता है और इसमें हैचरी वेस्ट के साथ एनिमल बाई प्रोडक्ट वेस्ट को भी डिकम्पोज किया जा सकता है। इस मशीन में दो चैम्बर हैं, पहला प्राइमरी जो लोअर सेक्शन है और दूसरा secondary after chamber. Primary chamber में जहां वेस्ट लोड होता है और सेकेंडरी चैम्बर में गैसेस क्लीन होती हैं, जिससे ये इंश्योर हो सके कि मशीन प्लांट ईयू लेगिस्लेशन से हो सके। और चौथा प्रोडक्ट आता है इसमें कॉलिंसन फीड अलर्ट। ये प्रोडक्ट फीड अलर्ट डिवाइस है जो रियल टाइम में बताती है कि फीडर में कितना फीड रह गया है, ताकि फीड को एम्प्टी होने से पहले भरा जा सके। ये डिवाइस 96% एक्यूरेसी के साथ आती है। फार्म में running out of feed common problem होती है, जिससे प्रोडक्टिविटी में बुरा प्रभाव पड़ता है। और कंपनी ने कहा है कि वह अभी ऐप को भी लॉन्च करने वाले हैं, ताकि उसको डिवाइस के साथ लिंक करके किसी भी रिमोट फ़ीड मॉनिटराइजिंग के द्वारा चालू कर सकें। और पांचवा प्रोडक्ट आता है B A S F storm ultra secure. ये एक पेस्ट कंट्रोल प्रोडक्ट है। ये फार्म में हाउस माइस, ब्राउन रैट्स और ब्लैक रैट्स को सफ़ाई करने के लिए बनाया गया है। चूहों के कारण फार्म में कई इकोनॉमिकल लॉसेस होते हैं। दोस्तों, इसमें छठा प्रोडक्ट आता है इनोएंट एयर स्क्रबर्स। इन्वायरमेंट रिस्ट्रिक्शन नए फार्म और पुराने poultry यूनिट्स में और भी कड़े होते जा रहे हैं, तो फार्मर भी नई टेक्नोलॉजी की तरफ देख रहा है, जिसमें poultry सेट में होने वाली अमोनिया कम की जा सके। कंट्री जैसे जर्मनी, बेल्जियम, नीदरलैंड, इंडिया में ऐसी डिवाइस का यूज़ चाहिए ही, जहाँ फार्म रेजिडेंशियल एरिया के क्लोज है। इनो एंड ईयर स्क्रबर एक ऐसा ही प्रोडक्ट है जो कि डच फर्म ने इनोवेट किया है। ये एक single stage chemical air cleaner है जो डस्ट और अमोनिया को अलग सेपरेट करता है। और फॉर बॉयलर हाउसेज अभी इसका ट्रायल चल रहा है। ईयर टेस्टिंग में इसके रिजल्ट में बताया गया है कि ये अमोनिया को 91 परसेंट सेपरेट करता है और 87 परसेंट डस्ट को सेपरेट करता है। दोस्तों, सातवें नंबर में जो प्रोडक्ट आता है उसका नाम है गी ओवो एग कार्गो सिस्टम। ये प्रोडक्ट को स्टोर करने के लिए बनाया गया है। इसको कार्डबोर्ड बॉक्सेस जो अभी तक हम एग को डिलीवर करने के लिए यूज़ कर रहे थे उसको रिप्लेस करने के लिए बनाया गया है, जो कि कम क्वांटिटी में एग डिलीवर कर पाता है। इसमें हम लार्ज क्वांटिटी में ज़्यादा सेफली एग को डिलीवर कर पाएंगे। इसे Italian egg handling specialist Gi Ovo द्वारा डिज़ाइन किया गया है। इस किट में प्लास्टिक पैलेट्स, ट्रे और डिवाइडर का प्रयोग किया गया है, जिससे एग को सेफली रखा जा सके और एक सिंगल पैलेट में करीब 2800 एग हम स्टोर कर पाते हैं। और दोस्तों, आठवें नंबर में जो प्रोडक्ट आ रहा है वो है do phi gate wheel C gate. ये फार्म में यूज होने वाला एक पोर्टेबल गेट है। इसके प्रयोग से फार्म की बायोसिक्योरिटी इम्प्रूव हो पाएगी। इसका इंस्टॉलेशन आसानी से किया जा सकता है। इसको अपनी सुविधा के अनुसार बड़ा छोटा किया जा सकता है। इसके सिस्टम में सोलर एनर्जी का यूज़ किया गया है, जो इसे खास बना देता है। और ये रिमोट कंट्रोल और सेंसर द्वारा ऑपरेट होता है और इस गेट को कहीं भी आसानी से लिया जा सकता है जहां हमें बायोसिक्योरिटी की ज़रूरत हो। तो दोस्तों, new technology innovation for poultry farms की वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।